हाँ जी, इस लेक्चर में हम डी बी एम एस का इम्पोर्टेंट क्वेश्चंस देखेंगे BLOCK 1 का। तो यहाँ पे सबसे पहले ये देखो, इसमें चार ब्लॉक है, BLOCK 1, BLOCK 2, BLOCK 3, BLOCK 4। तो BLOCK 1 से है ना मिनिमम आपके पास 55 टू 75 मार्क्स के पूछे गए हैं, ठीक है। BLOCK 2 में आपके पास <clears throat> सिमिलरली आपके पास क्या है, 45 टू 50 मार्क्स के पूछे गए हैं। BLOCK 3 और BLOCK 4, ठीक है, आपको नहीं करना है बिकॉज इसमें हमारा यूज केस है ना, यूज केस आ जाते हैं आपके पास, या फिर है ना स्टडी आप करते हो, जैसे यूज केस मतलब समझ रहे हो नहीं, जैसे देखो सिंपल एग्जांपल देखो, जैसे आपका हॉस्पिटल मैनेजमेंट या किसी का भी आप प्रोजेक्ट बनाते हो, तो उस प्रोजेक्ट में है ना what is the role of the database, ठीक है भाई, डेटाबेस की रोल क्या है, लाइक उसका आप एक ई आर डायग्राम बनाओगे, ठीक है, एसक्यूएल के क्वेरी लिखोगे, कितने टेबल की ज़रूरत है आपके पास, <coughs> मतलब क्या हुआ उसको एनालिसिस करना, ठीक है। तो इसमें आपके पास जैसे BLOCK 3 में देखोगे तो किसी एक प्रोजेक्ट पे जैसे हॉस्पिटल मैनेजमेंट का उसको एनालिसिस किया गया, BLOCK 4 में भी सेम चीज़ आपके पास है। तो बट ये चीज़ें अगर मैं जॉब के पॉइंट ऑफ व्यू से मैं बात करूँ तो BLOCK 3 BLOCK 4 बहुत इंपॉर्टेंट है। एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से मैं बात करूँ तो BLOCK 1 सबसे most important, next BLOCK 2, because complete database यहाँ पे आपके पास है। तो, अ, क्योंकि BLOCK 1 काफ़ी लेंदी यूनिट आपके पास है तो हम डिस्कस करेंगे BLOCK 1 का। देखो यहाँ पे <clears throat> BLOCK 1 में जो पहला यूनिट है बेसिक कंसेप्ट, उसमें एक, एक क्वेश्चन पूछा जाता है what is the database management system, ठीक है। तो एक बार मैं इसको जूम कर देता हूँ थोड़ा सा, इसके थ्रू क्लियर होगा आपके पास। हाँ, डीबीएमएस क्या है, explain the limitation of a file system, ठीक है। तो देखो डेटाबेस को समझने के लिए सबसे पहले डेटाबेस समझना, फिर आप डीबीएमएस समझना। बेसिकली डीबीएमएस क्या होता है, एक सॉफ्टवेयर होता है, है ना। डेटाबेस एक सॉफ्टवेयर नहीं होता है, डी-, डीबीएमएस एक सॉफ्टवेयर होता है। वर्ड ध्यान से देखना आपके पास, ठीक है। तो हम कंप्लीट आपके पास, अ, डिस्कस नहीं करेंगे। देखो अगेन आपके पास limitation of a file system, ठीक है भाई, अ, फाइल सिस्टम क्या है, तो डेटाबेस के पहले है ना, देखो डेटाबेस के पहले हमारे पास रिकॉर्ड कैसे स्टोर होते थे वो फाइल सिस्टम है, तो उसके भी कुछ ना कुछ लिमिटेशन आपके पास होते थे, ठीक है। Again 3 level of, uh, architecture most important आपके पास। और देखो यहाँ पे भी है ना डेटा डिपेंडेंसी या फिर कैसे आप व्यू करते हो, फिजिकल या लॉजिकल आपके पास, <clears throat> ठीक है, वो आपको देखना है। डेटा मॉडल्स अगेन <clears throat> कितने टाइप्स के डेटा मॉडल्स हैं वो भी आपको देखना है। तो इसमें से अगर मैं बात करूँ मोस्टली है ना, मोस्टली आपके पास फर्स्ट टू पूछे गए हैं, ठीक है। मिनिमम पहला और दूसरा क्वेश्चन आपको करके जाना है।
नेक्स्ट आपके पास इसी में मैं सेकेंड यूनिट की मैं बात करूँ तो <clears throat> देखो आपके पास रिलेशनल एंड ईआर मॉडल्स है, तो इसमें आपके पास देखो बेसिकली ये यूनिट है क्या, देखो ये यूनिट क्योंकि मैं डेटाबेस भी कई बार आपके पास पढ़ाया हूँ, देखो कुछ भी आपको नहीं सोचना है। दो इसमें आपके पास क्या है, फर्स्ट पार्ट क्या है कि भाई जैसे कोई भी टेबल है, ठीक है, तो इस टेबल में बेसिकली क्या होता है, आपके पास रिकॉर्ड स्टोर होता है, ठीक है, जैसे स्टूडेंट का रिकॉर्ड हो गया, फैकल्टी का रिकॉर्ड हो गया, ठीक है, तो कोई ना कोई एक स्टूडेंट टेबल होगा, ठीक है, इसमें कोई ना कोई एक आईडी होगा, नेम होगा आपके पास, एज होगा, ठीक है, मतलब ये चीज़ है। <clears throat> तो फर्स्ट आपको डोमेन देखना है, ठीक है, जैसे आईडी है, है ना, आईडी ऑलवेज क्या होगा, इंटीजर होगा ना, तो इसका डोमेन क्या होगा, इंटीजर होगा आपके पास, बिकॉज जो आपने डिक्लेयर उसमें करोगे वही होगा। एट्रीब्यूट्स है ना, एट्रीब्यूट्स का मतलब क्या आपके पास है ना, बेसिकली ये आईडी हो गया, नेम हो गया, एज हो गया, ये चीज़ आपके पास एट्रीब्यूट्स हो गया, यानी फील्ड। टपल्स का मतलब आपके पास क्या होगा, नंबर ऑफ रिकॉर्ड, ठीक है, नंबर ऑफ रिकॉर्ड। और रिलेशन मतलब आपके पास भाई टेबल, ठीक है, तो आप बिकॉज टेबल से ही आपके पास रिलेशन बनता है। नेक्स्ट क्या है, टाइप ऑफ की, है ना, भाई डिफरेंट टाइप की की है, सुपर की है, कैंडिडेट की है, प्राइमरी की है। तो आप ध्यान रखना, देखो इसमें प्राइमरी की की क्या है, प्रैक्टिकली यूज होता है। प्राइमरी की क्या होता है, प्रैक्टिकली यूज होता है। सुपर की या कैंडिडेट की कोई आपके पास प्रैक्टिकली यूज नहीं है, ठीक है। हालांकि तीनों पूछा जाता है आपके पास, है ना। तो <clears throat> अगर मैं बात करूँ तो सुपर की क्या होता है आपके पास, है ना, पूरा आपके पास यूनिवर्सल होता है सुपर की, ठीक है। तो आप देख लेना, इसको पढ़ लेना, डिटेल में नहीं जाएंगे, अगेन दोबारा मैं बता रहा हूँ। अगेन नेक्स्ट क्या, रिलेशनल कांस्टेंट, ठीक है, इसमें, अ, कितने टाइप्स के होते हैं, है ना। कांस्टेंट मतलब समझ रहे हो ना, कंडीशन, क्या कंडीशन आपके पास है एक टेबल के लिए। नेक्स्ट क्या है, डेटा डिक्शनरी, बहुत ही इंपॉर्टेंट आपके पास डेटा डिक्शनरी। अब देखो फोर्थ क्या है, ये देखो ये क्वेरी लैंग्वेज है। देखो क्वेरी लैंग्वेज की मैं बात करूं तो <clears throat> बेसिकली अगर मैं क्वेरी लैंग्वेज की बात करूं तो आपके जो, अ, एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू या नॉलेज पॉइंट ऑफ व्यू में बात करूं तो देखो क्वेरी लैंग्वेज ना देखा जाए तो आपके पास तीन होते हैं, है ना। एक आपका एसक्यूएल होता है, एक रिलेशनल अलजेब्रा होता है, एक टपल कैलकुलस होता है। अब ये, ये चीज़ नहीं पढ़ना है, बट जैसे कोई भी क्वेरी है, है ना, कोई भी क्वेरी है तो जो प्रैक्टिकल चीज़ होता है वो एसक्यूएल होता है, है ना। थ्योरेटिकल आपके पास चीज़ क्या होता है, रिलेशनल अलजेब्रा होता है। इसका मतलब क्या है कि भाई दोनों की पावर सेम है, ठीक है। यानी आप जैसे मैंने क्वेरी लिखा, कोई भी आपके पास आपने क्वेरी लिखा, उसको आप एसक्यूएल से भी कर सकते हो, रिलेशनल अलजेब्रा से भी कर सकते हो, ठीक है। तो उसमें कुछ ऑपरेशन है, उसको आप ध्यान से देख सकते हो कि भाई क्या-क्या इसमें आपके पास ऑपरेशन है। जैसे सेलेक्ट होता है, ठीक है, आपके पास ये सारे ऑपरेशन जैसे आपने देखा होगा सिग्मा, पाई, ठीक है, इस टाइप के ऑपरेशन होते हैं। नेक्स्ट आपके पास क्या है, ई आर डायग्राम और उसको कैसे कन्वर्ट किया जाए, <coughs> ठीक है। तो ई आर डायग्राम आपके पास पता ही क्या होता है, किसी भी दो एंटिटी के बीच में, है ना, किसी भी दो एंटिटी के बीच में क्या-क्या आपके पास रिलेशनशिप होता है, तो इसमें कुछ सिंबल भी इंपॉर्टेंट है कि भाई आपका जैसे एक सिंबल पूछा जाता है कई बार वीक एंटिटी, है ना। वीक एंटिटी क्या होता है, देखो मैं लिख दे रहा हूँ वीक एंटिटी। वीक एंटिटी मतलब कोई भी प्राइमरी की नहीं है, this is called as a weak entity. तो कई टाइप के आपके पास इसमें सिंबल मिल जाएंगे, जैसे एट्रीब्यूट्स का सिंबल ये है ना, ये मिल जाएगा आपके पास, कंपोजिट एट्रीब्यूट्स का, ठीक है, तो आप देख लेना। उसके बाद क्या होता है भाई, ई आर डायग्राम है उसको टेबल्स में कन्वर्ट करना। भाई ये आपका ई आर डायग्राम है, ये आपका टेबल्स है, तो उसको कुछ रूल्स होते हैं कि भाई इस ई आर डायग्राम को कैसे आप टेबल में कन्वर्ट करोगे, ठीक है। नेक्स्ट है, क्योंकि वीडियो हम ज़्यादा लेंदी नहीं करेंगे, मैक्सिमम टेन मिनट्स का, ठीक है। देखो नेक्स्ट आपके पास क्या है, डेटाबेस इंटीग्रिटी एंड नॉर्मलाइजेशन। देखो ये भी है ना, ये भी काफ़ी इंपॉर्टेंट आपके पास है। इसमें देखो न्यूमेरिकल्स बहुत आते हैं, ठीक है, इसमें न्यूमेरिकल्स आते हैं तो हम बात करेंगे। तो फर्स्ट टॉपिक आपके पास क्या है भाई, रिडंडेंसी एंड उससे प्रॉब्लम, है ना। देखो रिडंडेंसी का मतलब होता है डुप्लीकेट। भाई अगर किसी एक टेबल में है ना डुप्लीकेट रहेगा, है ना, यानी डुप्लीकेट का मतलब क्या होता है, सेम रिकॉर्ड कई बार रिपीट हो रहे हैं, तो प्रॉब्लम होगा ना, रेप्लिकेशन होगा, है ना, एनोमलीज आपके पास जनरेट होगा, तो उसको आप देख लेना। नेक्स्ट क्या है, देखो ये फंक्शनल डिपेंडेंसी मोस्ट इंपॉर्टेंट। देखो अगर ये टॉपिक आ गया, सेकेंड टॉपिक आ गया, तो थर्ड फोर्थ ऑटोमेटिकली आपके पास आ जाएगा। तो फंक्शनल डिपेंडेंसी आपके पास क्या होता है, जैसे मैं आपके पास बोलूँ अकाउंट नंबर है और आपको बैलेंस निकालना है, भाई अकाउंट नंबर पता चल जाएगा तो बैलेंस बता सकते हो ना। तो फंक्शनल डिपेंडेंसी क्या बोलता है, किसी भी है ना दो एट्रीब्यूट्स के बीच में रिलेशन बताता है, है ना। एक आपके पास गिवन होगा, एक को निकालना होगा आपके पास, ठीक है। तो ऐसे आपके पास है, डिटेल में नहीं जाएंगे, है ना। अगेन आपके पास क्लोजर, है ना। क्लोजर क्या होता है, किसी भी आपके पास फंक्शनल डिपेंडेंसी सपोज ये गिवन है A is equal to B C, है ना, जैसे आपके पास D is equal to E, इस टाइप का आपके पास गिवन है, तो यहाँ से फंक्शन है ना क्लोजर आप निकालते हो, उसका मेथड दे देख लेना। नेक्स्ट क्या है, one N F two N F. देखो यहाँ से बहुत क्वेश्चन आते हैं, ठीक है। देखो one N F two N F three N F B C N F है ना, ये है ना, जैसे एक इसका ध्यान रखना, वन एन एफ ये हो गया, टू एन एफ ये हो गया, थ्री एन एफ ये हो गया, इससे ऊपर बी सी एन एफ हो गया। तो जैसे बी सी एन एफ मतलब बॉस्की कोड नॉर्मल फॉर्म। तो और एक और आपके पास होता है लॉसलेस एंड लॉसी, ठीक है। देखो लॉसलेस का मतलब क्या है कि भाई अगर आप, अ, कोई भी दो टेबल आप मर्ज करते हो, है ना, दो टेबल मर्ज करते हो तो कुछ भी लॉस नहीं होगा, है ना। लॉसी का मतलब क्या है, दो टेबल आप मर्ज करते हो तो कुछ ना कुछ मे बी एट्रीब्यूट्स लॉस हो जाए, रिकॉर्ड लॉस होता है। न्यूमेरिकल्स की मैं बात करूं तो जैसे यहाँ पे नॉर्मल फॉर्म में पूछा जाता है, क्लोजर निकालने के लिए फंक्शनल डिपेंडेंसी में भी पूछा जाता है आपके पास, ठीक है।
तो इसको आप ध्यान रखना। हाँ जी, लास्ट आपके पास क्या है, फाइल ऑर्गेनाइजेशन। फाइल ऑर्गेनाइजेशन में देखो यहाँ पे कोई भी न्यूमेरिकल्स नहीं है, थ्योरेटिकली पूछा जाते हैं भाई कितने टाइप्स के फाइल्स आपके पास है, आपको पता होना चाहिए कि क्या क्या फाइल है। नेक्स्ट क्या है, टाइप ऑफ इंडेक्स, क्या क्या आपके पास इंडेक्स है, primary index, single index, clustering, sparse, secondary, है ना, ये डिफरेंट डिफरेंट टाइप्स के इंडेक्सिंग आपको पढ़ना है। नेक्स्ट आपके पास क्या है, ये कई बार पूछा गया, इंडेक्स एंड ट्री स्ट्रक्चर। भाई जो आपका इंडेक्सिंग करते हो, क्या हम इंडेक्स है ना, indexing based on the BST कर सकते हैं? बीएसटी मतलब समझ रहे हैं, बाइनरी सर्च ट्री, मतलब जैसे ये रूट नोड हो गया, इसके लेफ्ट में क्या होता है आपके पास, लेस देन 90 है, दिस इज कॉल्ड है बीएसटी, आपने पढ़ा होगा। तो, तो जो हमारा इंडेक्स है, क्या हम ट्री बेस कर सकते हैं, उसमें भी ट्री बेस मतलब क्या बीएसटी कर सकते हैं, ठीक है। तो डोंट वरी, अगर ये फाइल चाहिए तो आप मुझे, अ, मैं, मैं भी आपके पास व्हाट्सएप के थ्रू या ईमेल के थ्रू या फिर लिंक दे दूंगा, ये फाइल आपको मिल जाएगा, ठीक है। तो अगर आप चाहते हो कि नेक्स्ट ब्लॉग का भी वीडियो बने, ठीक है, तो प्लीज़ आप कमेंट कीजिए और बताइए वीडियो कैसा लगा आपके पास, ठीक है। Thank you.